हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Pariksha Guide पर। अगर दोस्तों आप भी वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा से कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, चाहे वो DLIS हो, BLIS हो, MLIS हो, या फिर MA हो, BA हो, BCom हो, BSc हो, MSc हो, या फिर योगा में डिप्लोमा हो, तो आप इस कोर्स को किस तरह से कर सकते हो, इसके ऑनलाइन फॉर्म कब से शुरू होंगे, लास्ट डेट क्या रहने वाली है। आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि जुलाई 2023 के न्यू सेशन कब शुरू होंगे, अभी तक शुरू नहीं हुए हैं। आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दे दी जाएगी, तो बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों मैंने आपके कुछ प्रश्न उठाए हैं जो सभी के कॉमन थे। पहला तो यही है, VMU के न्यू ADDMISSION कब शुरू होंगे, फ्रेश ADDMISSION न्यू सेशन जुलाई 2023। फिर है प्रमोटिव फॉर्म कब शुरू होंगे, उसके बाद है प्रैक्टिकल एग्जाम जून 2023 है तो डिफ़ॉल्टर आवेदन, ये चौथा प्रश्न। BLIS जुलाई 2021 का रिजल्ट कब तक आएगा, पांचवा प्रश्न। फिर है छठा, थर्ड ग्रेड Librarian के फॉर्म कब शुरू होंगे जो राजस्थान में न्यू वैकेंसी आने वाली है। तो आइए इन सभी के एक एक करके आंसर को जानते हैं। तो पहला था कि VMU के न्यू ADDMISSION कब शुरू होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनके जो न्यू ADDMISSION हैं वो 26 सितंबर 2023 से शुरू होने के पूरे पूरे चांस हैं। जी हाँ दोस्तों, 26 सितंबर 2023 से शुरू होने के पूरे पूरे चांस हैं। किन किन कोर्स के शुरू हो जाएंगे तो आपको पता ही है, B, B L I S, M L I S, M A, B A, B com, B S C, ठीक है, इन सभी के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो जाएंगे 26 सितंबर से, पूरे चांस हैं, ठीक है। तो आपका पहला डाउट तो क्लियर हो गया होगा। फिर है second, fresh ADDMISSION only for diploma and certificate course. अभी वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में जो VMU में ADDMISSION चल रहे हैं ना, वो सिर्फ डिप्लोमा कोर्स और सर्टिफिकेट कोर्स के चल रहे हैं, ठीक है, जिसकी लास्ट डेट 20 सितंबर 2023 रहने वाली है। अगर आप Librarian में DLIS करना चाहते हैं या फिर आप 6 महीने का कोई भी सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हैं ना, तो आप अभी VMOU में ADDMISSION ले सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट 20 सितंबर 2023 रहने वाली है, ठीक है। आपका सेकंड प्रश्न भी क्लियर हो गया होगा। अभी BLIS, MLIS के फॉर्म शुरू नहीं हुए हैं, ठीक है। उसके बाद है प्रमोटिव फॉर्म, ठीक है, अभी प्रमोटिव फॉर्म भी चल रहे हैं, जिसकी भी लास्ट डेट 20 सितंबर 2023 है। प्रमोटिव फॉर्म क्या होते हैं, मान लो आप BA फर्स्ट ईयर में हो, ठीक है, और आपने BA फर्स्ट ईयर के एग्जाम नहीं दिए या आप BA फर्स्ट ईयर में फेल हो चुके हो, ठीक है, लेकिन अब आपको BA सेकेंड ईयर में ADDMISSION लेना है, तो आप प्रमोटिव फॉर्म भरकर ADDMISSION ले सकते हो BA सेकेंड ईयर में, ठीक है।
उसके बाद है फोर्थ प्रश्न, प्रैक्टिकल एग्जाम जून 2023 हेतु डिफॉल्टर आवेदन, जिसकी लास्ट डेट 25 सितंबर 2023 रहने वाली है। अगर आप किसी भी प्रैक्टिकल एग्जाम में फेल हो चुके हो या फिर आपने प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं दिया है तो आप जून 2023 में जो डिफ़ॉल्टर फॉर्म निकले हैं उसे भर सकते हो, ताकि आप आने वाले समय में जो प्रैक्टिकल एग्जाम होंगे उसमें आप बैठ सको। जैसे DLIS, BLIS, BA वगैरह जिनमें भी प्रैक्टिकल होते हैं, अगर आपने नहीं दिए एग्जाम तो आप एग्जाम दे देना, ठीक है, यानी कि फॉर्म भर देना डिफ़ॉल्टर, जिसकी तारीख 25 सितंबर 2023 रहने वाली है। थ्योरी डिफ़ॉल्टर फॉर्म नहीं है ये, मतलब कि थ्योरी के लिए जो डिफ़ॉल्टर फॉर्म निकलते हैं ना, ये वो नहीं है, ये प्रैक्टिकल के लिए है सिर्फ। उसके बाद है BLIS जुलाई 2021 का रिजल्ट कब तक आएगा। दोस्तों इसके एग्जाम तो बहुत पहले हो गए थे और अभी जस्ट 2-3 महीने पहले इसके प्रैक्टिकल एग्जाम हुए। इसके जो रिजल्ट है ना, इसका जो रिजल्ट है वो इसी महीने यानी कि सितंबर के लास्ट में, यानी कि 25 से 30 सितंबर तक या अगले महीने में आपको इसका रिजल्ट देखने को श्योर है कि मिल जाएगा, ठीक है। और नहीं तो मैं 1-2 दिन में आपको पूरा कंफर्म करके बता दूंगा कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा। उसके बाद है लास्ट प्रश्न, थर्ड ग्रेड Librarian के फॉर्म कब शुरू होंगे। जैसा कि आपको पता है कि राजस्थान में सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड Librarian की वैकेंसी आने वाली है। जो थर्ड ग्रेड Librarian है ये 500 पदों पर आएगी और सेकंड ग्रेड 300 पदों पर आएगी, टोटल 800 पदों पर आने वाली है। लेकिन कोशिश करेंगे कि इन पदों को बढ़ाया जाए, ठीक है, कम से कम 800 से इन पदों को 1200 किया जाए, जैसा कि पहले इन्होंने कहा था। तो इसके जो फॉर्म है ना थर्ड ग्रेड Librarian के, वित्त विभाग से तो स्वीकृति मिल चुकी है, ठीक है। अब ये फाइलें कई और विभाग में भी जाती है, वहाँ से जैसे ही क्लियर होगी तो जो अगला महीना है अक्टूबर का, उसमें पूरे पूरे चांस है कि ये फॉर्म निकल जाएंगे, क्योंकि उसके बाद आचार संहिता लग जाएगी, फिर किसी भी तरह के फॉर्म सरकार नहीं निकाल सकती है। तो इसीलिए अगले महीने की 1 से लेकर 5-6 अक्टूबर तक इसके फॉर्म ज़रूर निकल जाएंगे। तो दोस्तों मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है इस वीडियो में। अगर आप डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हैं तो आप उसके फॉर्म जाकर भर देना, उसकी तो डेट है 20 सितंबर। अगर आप BLIS, MLIS, MA, BA ये करना चाहते हैं तो इसके फॉर्म अभी शुरू नहीं हुए हैं। फिर भी, फिर भी अगर आपके कोई डाउट हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करना, वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद।